हेलो स्टूडेंट, welcome back. आज हम क्लास टेंथ की लिटरेचर बुक का चैप्टर लेकर आपके पास आए हैं। आपके पास दो लिटरेचर बुक, एक Kritika, एक क्षितिज है। यही दो पार्ट आपने क्लास नाइन्थ में पढ़े होंगे। उन्हीं का सेकंड पार्ट यानी भाग दो क्लास टेंथ में पढ़ रहे हैं। तो क्लास टेंथ में जो आप पढ़ रहे हैं उनकी एक बुक है Kritika, Kritika भाग दो, जिसमें पाँच चैप्टर दिए हुए हैं। पाँचों चैप्टर हम पढ़ाएँगे, लेकिन इस बार सीबीएसई के द्वारा आप लोगों का थर्टी परसेंट सिलेबस हटा दिया गया है, तो उसमें आपके पास तीन ही चैप्टर आ रहे हैं। उसमें पहला चैप्टर है माता का आंचल, दूसरा चैप्टर है जॉर्ज पंचम की नाक, तीसरा चैप्टर है साना साना हाथ जोड़ी। ये तीन चैप्टर आपके पास आ रहे हैं। तो चलिए आज हम आपका फर्स्ट चैप्टर शुरू कर रहे हैं, Kritika का माता का आंचल, जिसे लिखा है शिव पूजन सहाय जी ने। और यह शिव पूजन सहाय जी की बचपन की कहानी है कि लेखक जब छोटे थे तब उनके साथ कैसा कैसा हुआ। तो उन्होंने उसे एक कहानी बनाकर, जो कि एक पाठ व पाठ के रूप में हमारे सामने उतारा है। तो चलिए आज हम वो कहानी चैप्टर के माध्यम से आपके सामने प्रस्तुत करते हैं। माता का आंचल। जहाँ लड़कों का संग तहाँ बाजे मृदंग, जहाँ बूढ़ों का संग तहाँ खर्चे का तंग। जहाँ इसमें कहा गया है कि जहाँ लड़कों का संग होता है वहाँ पर मृदंग बजते हैं, यानी ढोल नगाड़े बजते हैं, वो खुशी मनाते हैं। और जहाँ बूढ़ों का संग, बड़े बूढ़ों का संग होता है, टोली होती है, वहाँ खर्चे का तंग, वहाँ सिर्फ खर्चे की ही बातें होती है, घर की बातें होती हैं। हमारे पिता तड़के उठकर निपट नहाकर पूजा करने बैठ जाते थे। लेखक कहते हैं कि हमारे पिता सुबह सुबह उठकर सारे कामों से निपटकर नहा धोकर पूजा करने बैठ जाते थे। हम बचपन से ही उनके अंग लग गए थे। हम बचपन से ही जब छोटे थे तब से ही उनके साथ रहने लगे थे। माता से केवल दूध पीने का नाता था। हमारा तो केवल हमारी माता से दूध पीने का ही नाता था और कुछ नहीं था।
इसलिए पिता के साथ ही हम भी बाहर की बैठक में ही सोया करते थे। इसलिए ही हम पिता के साथ बाहर बैठक में सोया करते थे और जब भूख लगती थी तो माता के पास दूध पीने के लिए जाते थे। वह अपने साथ ही हमें भी उठाते और साथ ही नहला धुलाकर पूजा पर बिठा लेते। वो अपने साथ ही सुबह हमें उठाते थे और नहलाते थे, धुलाते थे और पूजा पर बिठाते थे। हम बबूत का तिलक लगा देने के लिए उनको दिक करने लग गए। दिक करने के मतलब जिद करने लग गए। हम बबूत का तिलक यानी मिट्टी का तिलक लगाने के लिए हम जिद करते थे। कुछ हंसकर, कुछ झुंझलाकर, कुछ डांट कर वह चौड़े लीलाल में त्रिपुंड कर देते थे। लीलार मतलब ललाट, माथे पर। त्रिपुंड मतलब तीन तरह की तिरछी लकीरें बनाकर तिलक लगाना। वो कुछ हंसकर, कुछ डांट कर हमारे ललाट पर त्रिपुंड बना ही देते थे। हमारे लीलाल में खूब खुलती थी, सिर पे लंबी लंबी जटाएँ थी। हमारे ललाट पर, हमारे माथे पर बभूत का तिलक बहुत सुंदर लगता था। हमारे सर पर लंबी लंबी जटाएँ थी, यानी लंबे लंबे बाल थे। बबूत रमाने से हम खासे बम बोला बन जाते थे, यानी बबूत का टीका लगाने से माथे पर हम बम बोला बन जाते थे, यानी शिव भोले बाबा बन जाते थे। पिताजी हमें बड़े प्यार से भोलानाथ कहकर पुकारा करते थे। हमारे पिताजी हमें बहुत प्यार से भोलानाथ कहकर पुकारा करते थे, पर असल में हमारा नाम था तारकेश्वर नाथ, पर असली नाम हमारा तारकेश्वर नाथ था। हम भी बा, उनको बापूजी कहकर पुकारा करते और माता को मैया। हम अपने पिताजी को बापूजी कहते थे और माता को मैया कहकर बुलाते थे। जब बापूजी रामायण का पाठ करते तब हम उनकी बगल में बैठे बैठे आईने में अपना मुंह निहारा करते थे। जब हमारे बापूजी रामायण का पाठ करते थे तो हम उनकी बगल में बैठ जाते थे और वहाँ बैठे बैठे हम रामायण तो सुनते नहीं थे, बस सिर्फ आईना उठाकर अपना मुंह निहारने लग जाते थे। जब वह हमारी ओर देखते तब हम कुछ लज्जाकर और मुस्कुरा मुस्कुराकर आईना नीचे रख देते और वह भी मुस्कुरा पड़ते थे। जब वो रामायण का पाठ करते थे हमारे बापूजी और पाठ करते करते हमारी तरफ देखने लगते तो हम हमें शर्म आ जाती और हम मुस्कुराने लगते और आईना साइड में रख देते और वो उस ये सब कुछ देखकर हमारे बापूजी भी मुस्कुराने लगते। पूजा पाठ कर चुकने के बाद वह राम राम लिखने लगते। जब उनका पूजा पाठ, उनका रामायण का पाठ समाप्त हो जाता तो वो राम राम लिखने लगते। अपनी एक राम नाम बही पर हजार राम नाम लिखकर वह उसे पाठ करने की पोथी के साथ बांध कर रख देते।
वो एक बार में हज़ार बार राम नाम लिखते थे और उस पोथी को वो अपना बाँध कर एक साइड में रख देते थे। फिर फिर पाँच सौ बार कागज़ के छोटे छोटे टुकड़ों पर राम नाम लिखकर आटे की गोलियों में लपेटते और उन गोलियों को लेकर गंगा जी की ओर चल पड़ते थे। फिर कागज़ की और आटे की छोटी छोटी गोलियाँ बनाते थे, उस पर राम का नाम लिखते थे और फिर गंगा जी में उनको डाल, गोलियों को डालने के लिए चले जाते थे। उस समय भी हम उनके कंधे पर विराजमान रहते थे। उस समय जब वो गंगा जी में गोलियों को डालने जाते थे तो हम उनके कंधे पे बैठ जाते थे। जब वह गंगा के में एक एक आटे की गोलियाँ फेंक कर मछलियों को खिलाने लगते, तब भी हम उनके कंधे पर ही बैठे बैठे हंसा करते थे। जब वो एक एक गोली निकालते और मछलियों को खिलाने के लिए देते थे, तब हम उनके कंधे पर बैठे बैठे ही हंसा करते थे और खूब उछल कूद करते थे। जब वह मछलियों को चारा देकर घर की ओर लौटते लगते, तब बीच रास्ते में झुके हुए पेड़ों की डालों पर हमें बिठाकर झूला झुलाते थे। जब वो गंगा जी में जा, गंगा जी के पास जाकर मछलियों को चारा खिलाकर अपने घर वापसी लौटते थे हमें लेकर तो रास्ते में जो पेड़ बूढ़े हो गए थे, नीचे उनकी टहनियाँ लटकी हुई थी तो उन पर बिठाकर हमें झूला झुलाते थे। हम बहुत मस्ती करते थे वहाँ पर। कभी कभी बापूजी हमसे कुश्ती भी लड़ाते। हमारे बापूजी कभी कभी हमसे कुश्ती भी लड़ते थे। वह शिथिल होकर हमारे बल को बढ़ावा देते, वो कमज़ोर पड़कर हमारे बल को बढ़ावा देते थे। हम उनको पछाड़ देते थे। वो जानबूझकर कमज़ोर पड़ जाते थे, जिससे कि हम उनको पछाड़ दें यानी हरा दें। यह उतान पड़ जाते और हम उनकी छाती पर चढ़ जाते। यह उतान पड़ जाते यानी वो गिर जाते और हम उनकी छाती पर चढ़ जाते। जब हम उनकी लंबी लंबी मूछें उखाड़ने लगते, तब वह हँसते हँसते हमारे हाथों को मूछों से छुड़ाकर उन्हें चूम लेते थे। जब हम अपने छोटे छोटे हाथों से अपने बापूजी की मूछें उखाड़ने लगते थे तो वो हंसने लग जाते थे और उन मूछों को छुड़वाकर हमारे हाथों को चूम लेते थे। फिर जब हम हमसे खट्टा और मीठा चुम्मा मांगते, तब हम बारी बारी कर अपना बाया और दाहिना गाल उनके मुँह की ओर फेर देते। इसका मतलब है कि जैसे हम छोटे छोटे बच्चों की हरकतों पे खुश होते हैं और उन्हें कहते हैं ना कि हमें किस करो तो इसका मतलब यही है कि वो अप, उनके बापूजी उन्हें कहते कि एक हमें खट्टा चुम्मा और एक मीठा मीठी किस मांगते हुए बार बार बाया और दाया गाल उनकी तरफ़ फेर देते थे। बाएँ का खट्टा चुम्मा लेकर जब वह दाहिने का मीठा चुम्मा लेने लगते तब अपनी दाढ़ी या मूछ हमारे कोमल गालों पर गड़ा देते थे। जब वो दाएँ और बाएँ दोनों तरफ़ का चुम्मा ले ले लेते थे तो अपनी दाढ़ी से उनके छोटे छोटे कोमल गालों को पे दाढ़ी चुभने, चुभाने लगते थे। हम इस, हम झुंझलाकर फिर उनकी मूछें नोचने लग जाते थे। जब हम झुंझला जाते थे, परेशान हो जाते थे तो हम उनकी मूछें नोचने लग जाते थे, यानी खींचने लग जाते थे। इस पर वह बनावटी रोना रोने लगते थे, जिस पर बापूजी बनावटी यानी जानबूझकर रोने लगते थे और हम अलग खड़े खड़े खिलखिलाकर हंसने लग जाते थे और हम एक साइड में खड़े होकर ज़ोर ज़ोर से हंसने लगते थे। उनके साथ हँसते हँसते जब हम घर आते, ये सब करते करते जब हम अपने घर में आते, उनके साथ ही हम भी चौके पर खाने बैठते थे। तो हम सब मिलकर उनके साथ बैठकर चौके पर यानी खाना खाने बैठ जाते थे। वह हमें अपने ही हाथ से फूल के एक कटोरे में गोरस और भात सान कर खिलाते थे। वो अपने हाथ से ही एक कटोरा में लेकर हम उसमें भात सान कर यानी भात मिलाकर, सब्ज़ी और चावल मिलाकर हमें खिलाते थे। जब हम खाकर अफर जाते, जब हमारा, हम खाकर पेट भर जाता तो मैया थोड़ा और खिलाने के लिए हट करती थी। तो हमारी मैया थोड़ा और खिलाने की जिद करती थी। वह बापूजी से कहने लगती, वह बापूजी को कहती, आप तो चार चार दाने के कोर बच्चे के मुँह में देते जाते हैं। इससे वह थोड़ा खाने पर भी समझ लेता है कि हम बहुत खा गए। आप तो थोड़ा थोड़ा चार चार दाने ही बच्चे कोर मतलब टुकड़ा, ग्रही। तो आप चार चार दानों की कोर बच्चे के मुँह में देते हैं, इस तो इसलिए थोड़ा खाने पर भी आप समझ जाते हो कि उसने बहुत सारा खा लिया है। आप खिलाने का ढंग नहीं जानते, आप बच्चों को खिलाने का ढंग नहीं जानते। बच्चे को भर मुँह कोर खिलाना चाहिए, यानी बच्चे को मुँह भरकर टुकड़ा खिलाना चाहिए। जब खाएगा बड़े बड़े कोर, तब काए पाएगा दुनिया में ठोर। जब वह बड़े बड़े टुकड़े खाएगा बड़ा बड़ा खाना खाएगा, तभी तो वो दुनिया में स्थायी रूप से रह पाएगा। ठोर मतलब स्थायी रूप से रहना। देखिए मैं खिलाती हूँ। फिर वो बापूजी को कहती है उनकी मैया कि देखो मैं खिलाती हूँ इसको। मर्दुए क्या जाने कि बच्चों को कैसे खिलाना चाहिए। मर्दुए यहाँ पर बताया गया है कि आदमी आदमी लोग क्या जाने कि बच्चों को कैसे खाना खिलाया जाता है। और महतारी के हाथ से खाने पर बच्चों का पेट भी भरता है। महतारी मैया, माता।
माता के हाथ से खाना खाने पर बच्चों का पेट भरता है। यह कह वह थाली में दही भात शांति। यह सब कुछ बोलकर वह थाली में दही और भात मिक्स कर लेती। अलग अलग और अलग अलग तोता, मैना, कबूतर, हंस, मोर आदि की बनावटी नाम से कोर बनाकर यह कहते हुए खिलाती जाती कि जल्दी खा लो नहीं तो उड़ जाएँगे। और वह बच्चों को अलग अलग तरह के कहती कि जल्दी खा लो नहीं तो तोता उड़ जाएगा, मैना लेकर उड़ जाएगी, कबूतर अलग अलग पक्षियों के नाम लेती और उसको जल्दी से खिला देती। पर हम उन्हें इतनी जल्दी उड़ा जाते थे कि उड़ने का मौका ही नहीं मिलता था। लेकिन हम उन टुकड़ों को इतनी जल्दी खाने को खा लेते थे कि उन्हें उड़ने का मौका ही नहीं मिलता था। जब हम सब बनावटी चिड़ियों को चटकर जाते थे तब बापूजी के कहने लगते, अच्छा अब तो तुम राजा हो, जाओ खेलो। जब हम बनावटी चिड़ियों की बनी रोटियों को चट कर जाते थे, यानी खा लेते थे सारे खाने को, तब हमारे बापूजी कहते थे कि अब तो तुम राजा हो गए, तुम्हारा पेट भर गया है, जाओ अब तुम बाहर जाकर खेलो। बस हम उठकर उछलने कूदने लगते, फिर हम तो उछलने कूदने लग जाते। फिर रस्सी में बंधा हुआ काठ का घोड़ा लेकर नंग धड़ंग बाहर गली में निकल जाते। फिर हम रस्सी से बंधा हुआ काठ मतलब लकड़ी का लकड़ी का घोड़ा लेकर नंग धड़ंग जिस हालत में है वैसे ही बाहर गली में निकल जाते। जब कभी मैया हमें अचानक पकड़ पाती तो हमारे लाख छटपटाने पर भी एक चुल्लू कड़वा तेल हमारे सिर पर डाल ही देती थी। अब कभी मैया हमें पकड़ लेती थी तो उनकी आदत थी हमारे सर पर तेल लगाने की। तो हम कितना भी छटपटा ले, कितना भी अपने आप को छुड़ाने की कोशिश करें, पर वो नहीं मानती थी और हमारे सर में तेल डाल ही देती थी। हम रोने लगते और बापूजी उस पर बिगड़ खड़े होते। हमारे रोते, हम लोगों को रोते हुए देखते हुए बापूजी उसी समय बिगड़ जाते थे, यानी गुस्सा होने लगते थे। पर वह हमारे सिर में तेल बोत कर हमें उबट कर ही छोड़ती थी। पर हमारी मैया हमारे सिर में तेल डालकर तभी छोड़ती थी। फिर हमारी नाभि और लीलार में काजल की बिंदी लगाकर चोटी गूंथती और उसमें फूलदार लट्टू बनाकर रंगीन कुर्ता टोपी पहना देती थी। और उसके बाद फिर हमारी नाभि में भी तेल लगाती थी और काजल की बिंदी लगाती थी।
चोटी गूंथती थी और उसमें फूलदार लट्टू लगाती थी और रंग बिरंगा टोपी और कुर्ता पहनाती थी, जिससे हम कन्हैया की भांति दिखाई देते थे। बनकर बापूजी की गोद में सिसकते सिसकते बाहर आते थे और हम कन्हैया बन जाते थे और कन्हैया बनकर अपने बापूजी की गोदी में सिसक सिसक कर बाहर आते थे, यानी रोने का नाटक करते थे। बाहर आते ही हमारी बाट जोहने वाला बालकों का एक झुंड मिल जाता था। बाहर आते ही हमारी इंतज़ार देखने बाहर आते ही हमारी बाट जोहने वाले बालकों का एक झुंड मिल जाता। जब हम सिसक सिसक के बापूजी के साथ बाहर आते, वहाँ पर हमारी बाट जोहने वाला यानी हमारी इंतज़ार करने वाला बालकों का एक झुंड मिल जाता था। हम उन खेल के साथियों को देखते ही सिसकना भूलकर बापूजी की गोद से उतर पड़ते और अपने हमजोलियों के दल में मिलकर तमाशे करने लग जाते थे। हम जब अपने साथियों को देखते थे तो हम सिसकना भूल जाते थे और गोद से उतर के अपने बराबर के बच्चों के साथ खेलने और तमाशा करने लग जाते थे। तमाशे भी ऐसे वैसे नहीं, तरह तरह के नाटक। हमारे तमाशे भी ऐसे खेल ऐसे ऐसे वैसे नहीं होते थे, हमारे होते थे तरह तरह के नाटक। चबूतरे का एक कोना ही नाटक घर बनता था। चबूतरा होता है, पहले पुराने घरों में, घरों के बाहर लंबा चबूतरा होता था, उस पर शेड डली होती थी। चबूतरे का एक कोना ही नाटक का घर बनता था। चबूतरा ही, वो चबूतरा ही उनके नाटक का कोना बनता था, घर बन जाता था। उसी चबूतरे पे वो लोग नाटक करते थे। बापूजी जिस छोटी चौकी पर बैठकर नहाते थे, वही रंगमंच बनती थी। इन बापूजी जिस छोटी चौकी पर, अब आजकल तो हम पिड्डी वगैरह लेते हैं, पहले चौकी होती थी, चौकी पर बैठकर नहाते थे ना, उसी को ही वो स्टेज बना लेते थे, रंगमंच बना लेते थे। उसी पर सरकंडे के खंभों पर कागज़ की चंदाओं तान कर और उसी के ऊपर वो कागज़ के खम, सरकंडों के खंभों खंभों पर कागज़ की चंदाएँ यानी चा, चादर डाल देते थे। तान कर मिठाई की दुकान लगाई जाती थी, उसमें मिठाइयों की दुकान बनाई जाती थी। उसमें चिलम के खोचे पर कपड़ों के थालों में ठेले के लड्डू, पत्तों की पूरी कचौरियाँ, गीली मिट्टी की जलेबियाँ, फूटे घड़े के टुकड़ों के बताशे आदि मिठाइयाँ सजाई जाती। ठीकरों के बटखरे और जस्ते के छोटे छोटे टुकड़ों के पैसे बनते।
जो वो मिठाई की दुकान लगाई, अब उसमें मिठाइयाँ भी चाहिए। उसमें वो चिलम के खोचे के कपड़े बनाते थे उस थालों पे लगाने के लिए। उसमें पत्तों की पूरी कचौरियाँ बनाते थे, गीली मिट्टी की जलेबियाँ बनाते थे, गीली मिट्टी से गोल गोल जलेबी बना देते थे। फूटे हुए घड़े, जो पानी के घड़े होते हैं वो फूट जाते थे, उनके टुकड़ों से वो बताशे बनाते थे और तरह तरह की मिठाइयाँ सजा देते थे। ठीकरों के बटखरे और जस्ते के छोटे छोटे टुकड़ों से पैसे बनते। ठीकरे मतलब छोटे छोटे पत्थरों के टुकड़े, ठीकरे, उनसे बटखरे और जस्ते के छोटे छोटे टुकड़ों से पैसे बना, उन उन ठीकरों से वो पैसे बनाते थे। हम ही लोग खरीदार, हम ही लोग दुकानदार, वही बच्चे खरीदार होते थे और वही बच्चे दुकानदार बनते थे। बापूजी भी दो चार गोरखपुरिये पैसे खरीद लेते थे। जो उनके लेखक के बापूजी थे वो भी वो ठीकरों वाले पैसे उनसे खरीद लेते थे। थोड़ी देर में मिठाई की दुकान बढ़ाकर हम लोग घरौंदा बनाते थे। तो वो थोड़ी देर ही चलती थी वो दुकान, मिठाई की दुकान, उसके बाद वो लोग घरौंदा बनाते थे, यानी घर बनाते थे। धूल की मेड़ दीवार बनाते और तिनकों का छप्पर, वो उस घरौंदे को धूल की तो दीवार बनाते उसमें और तिनकों का उस पर छप्पर बनाते। दातुन के खंबे, दिया सिलाई की पेटियों के किवाड़, दातुन से तो उनके खंबे बनाते, दिया सिलाई से उनके किवाड़ बनाते। घड़े के मुहड़े की चूल्हा चौक चक्की, घड़े के मुहड़े, घड़े के ऊपर मुहड़े होते हैं ना, उन ढक्कन होते हैं, उनकी चूल्हा बनाते थे और चक्की बनाते थे। दिए की कढ़ाई, दिए जो दिवाली पे जलाते हैं हम, उनकी कढ़ाई बनाते थे। बापूजी की पूजा वाली आचमनी कलछी बनती थी। बापूजी पूजा करते समय जिसमें आचमन करते थे वो उनकी करछी बन जाती थी। पानी के घी, पानी को तो वो घी बना लेते थे। धूल के पिसान और बालू की चीनी से हम लोग ज्योनार तैयार करते थे। यानी धूल के पिसान, धूल को तो हम आटा बना लेते थे और बालू मिट्टी को हम चीनी बना लेते थे। उससे हम ज्योनार मतलब खाना, भोजन, भोजन तैयार करते थे। हम ही लोग ज्योनार करते और हम ही लोग ज्योनार बैठती थी। हम ही लोग तो भोजन करते थे और हम ही लोग भोजन करने के लिए बैठते थे। जब पंगत बैठ जाती थी, जब हम सब बैठ जाते थे, तब बापूजी भी धीरे से आकर बात के अंत में जीमने के लिए बैठ जाते थे। जब सारी संग पंगत बैठ जाती थी तो बापूजी भी धीरे से आकर वहाँ बैठ जीमने यानी खाने के लिए बैठ जाते थे। उनको बैठते देख ही हम लोग हंसकर और घरौंदा बिगाड़कर भाग चलते थे। जब बापूजी वहाँ जीमने के लिए बैठते थे तो हम लोग उनको देखकर शर्मा जाते थे और हंसकर अपना घरौंदा तोड़ देते थे और वहाँ से भाग जाते थे। वह भी हंसते हंसते लोट-पोट हो जाते थे।
वह भी हम सब लोगों की क्रीड़ा देखकर हंस हंस कर लोट पोट हो जाते थे और कहने लगते, फिर कब भोज होगा भोलानाथ? वह फिर भोलानाथ से पूछते, अपने बेटे से पूछते कि अब कब फिर से भोज होगा ताकि मैं तुम्हारे यहाँ भोजन करने आऊँ। कभी कभी हम लोग बारात का भी जुलूस निकालते थे कभी कभी तो हम बारात भी निकालने लग जाते थे। कनस्तर का तबुदरा बजता, अमोले का को घिसकर शहनाई बजाई जाती। कनस्तर यानी घी का पीपा, घी का पीपे का तबुदरा बजता और अमोले को घिसकर शहनाई बजाई जाती। कनस्तर का तो तबूतरा बजता, यानी पीपे का तो हम तबूतरा एक तरह का इंस्ट्रूमेंट होता है, वो बजता और अमोले आम की लकड़ी को घिसकर शहनाई बनाई जाती। टूटी चूहेदानी की पालकी बनती, चूहेदानी को तोड़कर उसकी पालकी बनाई जाती ताकि हम उसमें अपनी दुल्हन को बिठा सके। हम समधी बनकर बकरे पर चढ़ लेते और हम सब समधी बनकर हमारे पास बकरा होता था उस पर बैठ जाते थे और चबूतरे के एक कोने से चलकर बारात दूसरे कोने में जाकर दरवाजे लगती थी और हमारी बारात चबूतरे के एक कोने से लेके दूसरे कोने पर जाकर लग जाती थी। वहाँ काठ के पटड़ियों से घिरे, गोबर से लिपे आम और केले की टहनियों से सजाए हुए छोटे आँगन में कुलिए का कलसा रखा रहता था। वहाँ पर चबूतरे पर काठ की काठ की मतलब लकड़ी की पटरियाँ से घिरे हुए, लकड़ियों की पटड़ियाँ होती थी, गोबर से लिपा होता था, आम केले की टहनियों से सजाया हुआ छोटे से आँगन में कुलिए का खालसा यानी कुलिया जो मिट्टी बनी होती है छोटे छोटे से, उनका खालसा किसी एक टाइप का बर्तन होता है वो रखा होता था वहाँ पर। वहीं पहुंचकर बारात फिर लौट आती थी, वहीं कुलिए के पास खलसा बर्तन के पास पहुंचकर फिर लौट आती थी। लौटने के समय खटोली पर लाल ओहार डालकर उसमें दुल्हन को चढ़ा लिया जाता था। जब वो लौट कर वापसी आते थे वहाँ पर एक खटोली बिछाई जाती थी और उस पर ओहार मतलब लाल रंग का जो अब लगाते हैं दुल्हन को, वो वहाँ पर लगाकर और दुल्हन को टोली के लिए चढ़ा देते थे। लौट आने पर बापूजी ज्यों ही ओहार उधार कर दुल्हन का मुख निखरने लगते। दुल्हन उनके लौट आने पर बापूजी जैसे ही दुल्हन का मुख देखने लगते, उनका उसका ओहार हटाते यानी उनका उसका घूंघट हटाते, त्यों ही हम लोग हंसकर भाग जाते, त्यों ही हम शर्मा कर हंसकर भाग जाते, तभी हम भाग जाते। थोड़ी देर बाद फिर लड़कों की मंडली जुट जाती, फिर थोड़ी सी देर बाद फिर लड़कों की मंडली जुट जाती। इकट्ठे होते ही राय जमती कि खेती की जाए। अब की बार उन्होंने फिर राय जमाई, इकट्ठे हुए और राय जमाई कि अब अब की बार हम खेती करेंगे। बस चबूतरे के छोर पर घिरनी गड़ जाती, उसी चबूतरे पे फिर से घिरनी गाड़ देते।
और उसके नीचे की गीली गली कुआँ बन जाती और चबूतरे के नीचे जो गली होती थी, उसे कुआँ बना देते थे। मूंज की बटी हुई पतली रस्सी में एक चुक्कड़ बाँध गराड़ी पर चढ़ाकर लटका दिया जाता था। मूंज की बटी हुई पतली रस्सी जो जिसे खाट बनाते हैं, उस रस्सी पर को चढ़ाकर उसे लटका दिया जाता था और दो लड़के बैल बनकर मोट खींचने लग जाते थे। अब भाई, अब खेत के, खेत का का वो करें, खेती करेंगे तो बैल की भी ज़रूरत होगी। तो दो उनमें से लड़कों की टोली में से दो लड़के बैल बन जाते थे। वो मूठ और मोट खींचने लग जाते थे। चबूतरा खेत बन जाता था। कंकड़ बीज ठेंगा हल जु, जुआटा। कंकड़ बीज सब अपने अपने काम करते थे। बड़ी मेहनत से खेत जोते, बोए और पटाए जाते थे। वहाँ पर उस खेत को जोतने के लिए बहुत मेहनत की जाती थी। फ़सल तैयार होते देर ना लगती थी और उस फ़सल को तैयार होने में बिल्कुल देर नहीं लगती थी। हाथों हाथ फ़सल काट लेते थे, हाथ और कटते समय गाते थे। और वो वाली फ़सल जो चबूतरे पे तैयार होती थी, हाथों हाथ ही तैयार हो जाती थी और उस फ़सल को काट लेते थे। और पर वो बच्चे काटते समय गाना गाते थे, ऊंच नीच में बई क्यारी, जो उपजी सो भई हमारी। यानी ऊँची नीची कोई भी किसी भी तरह की क्यारी है, जैसी भी क्यारी है, वो उपजी है, जो भी उपजी है वो हमारी है। फ़सल को एक जगह रखकर उसे पैरों से रौंद डालते थे। सभी फ़सल को, सभी फ़सल को काट कर वो एक जगह रख देते थे और अपने पैरों से रौंदते थे। कसोरे का सूप बनाकर ओसाते और मिट्टी के दिए के तराजू पर तोलकर राशि तैयार कर लेते थे। कसोरे यानी मिट्टी का कटोरा, कसोरे में का सूप बनाकर, उसमें सूप बनाकर मिट्टी के दिए की तराजू बनाकर उसे में राशि तोलते थे। इसी बीच बापूजी आकर पूछ बैठते थे और तभी बापूजी आते थे और पूछते थे, इस साल की खेती कैसी रही भोलानाथ? कि भोलानाथ बताओ, इस साल की तुम्हारी खेती कैसी रही? बस फिर क्या, हम लोग ज्यों का त्यों खेत खलियान छोड़कर हँसते हुए भाग जाते थे। बस बापूजी के पूछते ही उन्हें शर्म आने लग जाती थी और वो सभी खेत खलियान को छोड़कर हँसते हुए वहाँ से भाग जाते थे। कैसी मौज की खेती थी, ऐसे ऐसे नाटक हम लोग बराबर खेला करते थे। <clears throat> वो खेती कैसी थी मौज की, पर ऐसे ऐसे नाटक हम हर रोज बराबर खेला करते थे। बटोही भी कुछ देर ठिठक कर हम लोगों के तमाशे देख लेते थे। बटोही भी कुछ देर ठिठक कर हम लोगों के तमाशे देख लेते। बटोही मतलब बड़े लोग, कुछ देर वहाँ रुककर हम लोगों के तमाशे देख लेते थे। जब कभी हम लोग ददरी में के मेले में जाने वाले आदमियों का झुंड देख पाते, तब कूद कूद कर चिल्लाने लगते थे। और जब कभी भी वहाँ पर कोई मेला लगता था और लोगों का झुंड जाता था और उसे देखकर हम चिल्लाते थे।
चलो भाइयों ददरी, सत्तू पिसान की मोटरी। भाई सारे भाई मिलकर हम ददरी यानी मेले में चलते हैं और वहाँ पर खेलेंगे, मस्ती करेंगे। अगर किसी दूल्हे के आगे आगे जाती हुई ओहारदार पालकी देख पाते, तब खूब ज़ोर से चिल्लाने लग जाते। यदि किसी बारात में दूल्हे की आगे आगे ओढ़नी ओढ़े हुए पालकी जाती है तो खूब सजी हुई तो वो बहुत बहुत चिल्लाने लग जाते थे। रहरी में रहरी पुरान रहरी, डोला में कन्या हमार मेहरी। भाई रहरी में रहरी, इस इस रहरी में हमारी रहरी है, पुरानी रहरी है, डोला में हमारी मेहरी है। भाई इस डोली में हमारी मेहरी यानी हमारी दुल्हन है। धन्यवाद।
चलो रहने दो वही।
आगे का वीडियो हम नेक्स्ट वीडियो में प्रोवाइड करवाएँगे। कैसा लगा वीडियो हमें बताइए। हम लोगों ने सोचा है कि हम आपको समरी भी प्रोवाइड कराएँगे। हम chapter word to word meaning के साथ कवर करेंगे। कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताइए। लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। Bye bye, thank you.